ट्रुमूल कॉंग्रेस की लोगसभा सांसद महुआ मोहित्रा को लेकर तस्वीर अब बिल्कुल साफ होती हुई नजर आ रही है पैसे लेकर संसद में सवाल पूछने के मामले में महुआ मोहित्रा के खिलाफ शिकायत की जाच कर रही एथिक्स कमीटी ने अपनी रिपोर्ट में लोगसभा स्पीकर ओम बिल्ला से महुआ मोहित्रा की संसद सदस्यदा को रद्य करने की सिफारिश की है महुआ मोहित्रा के खिलाफ भाजपा संसद निशिकान दूबे द्वारा पैसे लेकर संसद में सवाल पूछने के मामले में की गई शिकायत की जाच कर रही एथेक्स कमीटी ने गुरुवार को अपनी बैठक में बहुमत के आधार पर उस रिपोर्ट को सुईकार कर लिया जिस रिपोर्ट में महुआ मोहित्रा के आचरन को अनैतिक बताते हुए लोगसभा स्पीकर से उनकी लोगसभा सदस्ता को खारिच करने की सिफारिश की गई है एथिक्स कमीटी की बैठक में क्या क्या हुआ इसके बारे में एथिक्स कमीटी के चेर्मेन विनो सोनकर ने बैठक के बाद खुद बताया बताया जा रहा है कि बैठक में कॉंग्रेस की सांसद पंजाब के पूर मुख्यमंतरी अमरिदर सिंग की पतनी परनीत कौर ने भी भाजपा सांसदों का साथ दिया परनीत कौर ने भी उस रिपोर्ट को सुईकार करने के लिए वोटिंग की जिस रिपोर्ट में महुआ मोहित्रा की संसद सजस्ता को खारिज करने की सिफारिश की गई है एथेक्स कमिटी की बैटक में कौंग्रेस के सांसद परनीत कौर द्वारा महुआ मोहित्रा के खिलाफ तैयार की गई ड्राफ्ट रिपोर्ट के समर्थन में वोट करने से उसके पक्ष में सांसदो की संख्या 6 हो गई जबकि चार सांसदो ने उस परस्ताव के खिलाफ अपना वोट किया और इस तरह से 6 और 4 के अंतर से बहुमत से एथेक्स कमिटी ने उस परस्ताव को पारिद कर दिया यानि उस रिपोर्ट को एडॉप्ट कर लिया जिस रिपोर्ट में लोगसबाय स्पीकर से महुआ मोहित मिट्रा की संसद सदस्ता को खारिच करने की सिफारिश की गई है एथेक्स कमिटी की बैटक में क्या क्या हुआ यह आप एथेक्स कमिटी की चेर्मेन विनो सोनकर की जुबानी सुनिये है जिसमें छे लोग समर्थन में थे और चार लोगों अपना डीसे नोट जम संब्सक्राइब कि अधार पर एक विस्तित रिपोर्ट अपने प्रस्ताव के साथ अपनी सिफारिश के साथ लोगसबाय स्पीकर को सौपा जा रहा है और उसमें कमेटी के द्वारा जो फैट फ है और लोगसबाय स्पीकर को सौप आज डार करने के बाद कल सौप देंगे उसके बाद जो भी करवाई है तो क्या रहा है क्योंकि पार्लियामेंट में जब तक वो प्रजेंट नहीं हो जाएगी तब तक वह इत्रा एक बिलाएगा ना किसी दिए कमेटी ने कमेटी के सभी सदर्सों ने चाय्ड निशीकांजी के दवारा जो आरोप था या हीरा नंदानी जी के दवारा जो एफिडेमिट था या अधिवक्ता वकिल साथ जो है यान जो बयान था उन सब रिपोर्ट को विश्तित अब्रण करने के बाद एक विश्तित रिपोर्ट पुमेटी दोरा तैयार किया गया और तैयार करने के बाद अपनी सिफारिस के साथ लोकसवाई स्पीकर को हम लोक भेज रहे हैं सिफारिस को सुईकार करने के पक्ष में अपना वोड दिया कि पंजाब के पूर मुख्यमत्री अमरिदर सिंग की पतनी जो की वर्तमान में कॉंग्रिस की सांसद है परनीत कौर उन्होंने महुआ मोहितरा के खिलाफ वाली रिपोर्ट को स्विकार करने के पक्ष में अपना वोट दिया इसके अलावा अन्य सांसदों की बात करे तो जीता सारंगी ने भी प्रस्ताव के पक्ष में वोट किया भाजपा सांसद सुमेदा नंसरस्वती ने भी प्रस्ताव के पक्ष में वोट किया और भाजपा सांसद राजदीप रॉय ने भी प्रस्ताव के पक्ष में अपना वोट किया महारास्ट के मुख्यमंतिरी एक ना लेकिन इसके अलावा विपक्ष के चार सांसद ऐसे भी थे जिन्नोंने प्रस्ताव के विपक्ष में अपना वोट दिया बल्कि उन्होंने अपना आसहमती का नोट जिसको संसदिय कामकाज की भार्षा में नोट अफ डिसेंट कहा जाता है वो भी सब्मिट किया बताये जा रहा है कि इन चारो सांसदों का डिसेंट नोट एथिक्स कमिटी की उस रिपोर्ट का हिस्सा होगा जो रिपोर्ट लोगसबा स्पीकर ओम बिल्ला को सौपी जाएगी बहुजन समाज पाटी के सांसद दानिस अली जनता दल योनाइटेट के लोगसबा सांसद गिरधारी यादव के अलावा कॉंगरेस के सांसद वैथी लिंगम वे और सीपीम के सांसद पी आर नटराजन ने एथिक्स कमिटी की बैटक में महुआ मोहित्रा का समर्थन करते उस रिपोर्ट का विरोध किया जिस रिपोर्ट में महुआ मोहित्रा की संसद सदस्यता को लोगसबा सदस्यता को खारिच करने की बात कही गई थी लेकिन चोंकी एथिक्स कमिटी की बैठक में इस रिपोर्ट को सुईकार करने को लेकर गहरे मतवेद थे इसलिए फैसले के लिए वोटिंग करना पड़ा और ये चार सांसर बहुमत के आगे कम पड़ गए और छे और चार के बहुमत से एथिक्स कमीटी ने महुआ मोहित्रा के खिलाफ रिपोर्ट को सुईकार कर लिया है जिसे बकॉल एथिक्स कमीटी चेर्मेन विनो सोनकर कल लोगसभा अध्यक्ष ओम बिला को सौपा जाएगा और अगर लोगसभा स्पीकर इस रिपोर्ट को सदन के पटल पर रखते हैं तो बहुमत के आधार पर लोगसभा ये फैसला करेगी कि महुआ मोहित्रा संसर्थ की सदस्थ से बने रहने लायक है या नहीं और लोगसभा बहुमत से अगर एथिक कमिटी के प्रस्ताव को स्विकार कर लेती है तो महुआ मोहित्रा की लोगसभा सदस्थ से खारीज हो जाएगी महुआ मोहित्रा लोगसभा की सांसर्थ नहीं रहेंगी आएए अब आपको उन सांसर्थों के बयान सुनवाते हैं जिनोंने एथिक्स कमिटी की बैठक में उस ज्राफ्ट रिपोर्ट का विरोध किया था उन सांसर्थों की बात सुनवाते हैं जिनोंने एथिक्स कमिटी की बैठक में महुआ मोहित्रा का साथ देते हुए उसके ख कि आपको जो सम्मान किया कि आप सम्मान नी है डिसकस कर लिजे बोला कुछ ने अपना डिसेंट नोट दिया जब वो चलेगा हम लोग क्या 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 परनित को आपने पक्षम ने वीजेपी के साथ साइट किया परनित को आपनों के साथ नहीं थे व्योग शुनी थे अपने परनित को आपने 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 परन पतस्थ पार्ता पेसी अधाट लोग्याट्न रिख सर्थ पन्हेंटॉ करस्का कर देन्धी चेट है। और मोरव रिसने कारो था नहीं है, और नहीं होगास। भी स्क्रीघ समय भी सब्सक्राइब ठार नहीं है। तुके लुद्टेथ इनकोएथ शेक्टारे थाटुल युद्टारे थार्सली टुम्टेश भार्णू खो पडेखिए लुद्टारे थाटू और प्रिष्टार्ट आपके लुद्टारुबव्टी से पेश्ट के लिए विर्पटि टेजगे permits founded for the chairman also...! terms they have given so many interviews even before the commencement of the committee under they have given so many interviews and it is a disclosure Mr. dubai also he has given a interview so this 270 402 the second is applicable for the ruling party for the people also the chairman also because here come whether it compared to the Honorable Speaker of Jilokishav also regarding this the second point में कर चाद कि लीकला कर नाट अगा। अग्वार्णार का लिए की इन अगा। वे अगा लाट प्राग किले दिए टूब साथ अगा। भुक्रोवद रखिजिए भी तो रखिशर कहा थानुपन जर्वा होगा, हुप बेस्टोच में परनेको हुआ है क्योटाओ अटेस्ट पुरूछे रषिगा है कि अगर्जुंधी पूल प्रूंट थेस्ट सक्षग कम करते हैं सब्सक्राइब करने के बाद अब लगभग यह तैवाना जा जा रहा है कि द्रूनमुन कांगेस की सांसद मवव मौित्रा की लोकसभा सदस्टय अब रध होने जा रही है और शायर यह ससत के सीठकालिन सत्र में ही हो सकता है संसत के सीठकालिन सत्र की भी तारीक आ चुकी है कि इंद्रिय संसदिय कार्यमंत्री पाला जोशी ने संसद के सीट कालिन सत्र की तारीकों को लेकर खुलासा कर दिया है संसद का सीट कालिन सत्र इस बार 4 दिसंबर से शुरू होने जा रहा है और इसके 22 दिसंबर तक चलने की संभावना है सूत्रों की माने तो लोकसभा की कारवाई के पहले या दूसरे दिन यानि चार या पाँच दिसंबर को ही एथिक्स कमिटी की रिपोर्ट को लोकसभा में पेश किया जा सकता है और इसके बाद लोकसभा स्पीकर ओंबिला लोकसभा के राय लेंगे कि Ethics Committee की इस रिपोर्ट को सुईकार किया जाए या ना किया जाए और अगर लोगसभा बहुमत के आधार पर Ethics Committee की इस रिपोर्ट को सुईकार कर लिता है तो उसके बाद महुआ मोहितरा की लोगसभा सदस्ता खारिज हो जाएगी यानि वह लोगसभा की सामसद नहीं रहेंगी और उसके बाद महुआ मोहितरा को तुरंत लोगसभा से जाने को कह दिया जाएगा हलाकि इस पूरे प्रोसेस पर महुआ मोहितरा कई बार सवाल उठा चुकी है और वो कई बार लोगसभा स्पीकर ओम बिल्ला को पत्र भी लिख चुकी है